Hey guys welcome back to my YouTube channel my name is Abhidev and इस video में हम एक ऐसे सिक्योर्ड credit card के बारे में बात करने वाले हैं जो लाइफ टाइम आपको फ्री में अवेलेबल होता है। लाइक like, ये अपनी कैटेगरी में टॉप का credit card है एंड इसमें आपको zero joining fees and zero annual fees लगती है। एंड ये credit card Kotak Mahindra bank provide करता है। अगर आप सभी ने इस credit card का नाम गेस कर लिया है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। सो, जिस credit card के बारे में मैं बात कर रहा हूँ इस video में उसका नाम है Kotak eight one one dream different credit card. इस video में हम इसके बारे में सारी चीज़ें अच्छे से देखेंगे लाइक इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, इसमें कौन कौन से फीस एंड चार्जेस हमको पे करना पड़ता है, आपको कौन कौन से बेनिफिट्स और रिवॉर्ड्स मिलते हैं इसको यूज़ करने में। एंड लास्ट में मैं आपको मेरा प्रेफरेंस बताऊंगा वेदर आपको इसके लिए अप्लाई करना चाहिए कि नहीं। सो गाइस video स्टार्ट करते हैं एंड आगे बढ़ने से पहले video को लाइक जरूर कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। So yeah let's start the video. सबसे पहले इस credit card के हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर आप इस credit card के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके मिनिमम एज 18 इयर्स होना चाहिए। एंड अगर आप एड ऑन कार्ड भी लेना चाहते हैं इसका तो उसके लिए भी आपकी एज 18 इयर्स होनी चाहिए। अगर आपको एड ऑन कार्ड्स के बारे में नहीं पता है तो सिंपली अगर आपके फैमिली मेंबर में किसी के पास भी एक credit card है तो आप उनको बोलकर अपने लिए credit card ले सकते हैं। लाइक उनके credit card के अकाउंट से लिंक्ड होगा, बट आप भी इसको यूज करके स्पेंड कर सकते हैं एंड एक्स्ट्रा कार्ड रहेगा आपके पास एक। अगर आप इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको एज सच कुछ भी आपका एनुअल इनकम प्रूफ शो नहीं करना पड़ेगा। आप सिंपली सिक्योर्ड वे से लाइक आप एफडी करा के इस credit card को अप्लाई कर सकते हैं एंड जितने भी आप अमाउंट की एफडी कराएंगे उसका 90% आपको एज अ क्रेडिट लिमिट मिल जाएगा। यहाँ पर Kotak 811 dream different credit card के लिए आपको मिनिमम टेन थाउजेंड रुपीज की एफडी करानी पड़ती है एंड उसके अगेंस्ट में आपको credit card दे देंगे। सो बेसिकली ये सारी इसकी एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट्स थी। अब चलते हैं इसकी फीस एंड बाकी और जो भी चार्जेस हैं वो देख लेते हैं एक बार। जैसे कि मैंने बताया इस credit card में आपको जीरो ज्वाइनिंग फीस लगती है एंड इसमें जीरो एनुअल फीस होती है, लाइक ये कंप्लीटली लाइफ टाइम फ्री रहता है आपको। उसके बाद अगर हम रिवॉर्ड रिडम्पशन फीस के बारे में बात करें तो वो भी यहाँ पर जीरो होती है। आपको रिवॉर्ड्स को रिडीम करने के लिए यहाँ पर कुछ भी पे नहीं करना पड़ता है। फॉरेन करेंसी मार्कअप फीस यहाँ पर 3.5% है। देन अगर हम इंटरेस्ट रेट्स की बात करें तो अगर आप अपना credit card का बिल टाइम पर नहीं पे कर रहे हैं तो आपको वहाँ पर 3.5% पर मंथ का इंटरेस्ट रेट देना पड़ेगा। एंड अगर इसको हम पर ईयर में कंसिडर करें तो 42% पर ईयर हो जाता है ये। सो गाइस प्लीज़ ध्यान में रखना, जितने भी आपके credit card बिल्स होंगे सारे आप टाइम पर पे कर रहे हैं। बाकी आपका credit card का बिल अगर आप बैंक पर जाके पे कर रहे हैं तो उसके लिए आपको हंड्रेड रुपीज़ सेपरेटली पे करना पड़ेगा, लाइक कैश पेमेंट फी होगी जो आपको पे करना पड़ेगी यहाँ पर। उसके बाद अगर बाई चांस ये credit card आपसे गुम हो जाता है या फिर credit card ब्रेक हो जाता है तो रिप्लेसमेंट की फीस आपको यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ पे करना पड़ती है, जो कि नॉर्मल रिप्लेसमेंट चार्जेस होते हैं सभी क्रेडिट कार्ड्स के।
अगर हम इसमें फ्यूल सरचार्ज वेवियर के बारे में बात करें तो वो हमें वन परसेंट का मिलता है, जिसमें हमें मिनिमम फाइव हंड्रेड रुपीज़ का पेट्रोल भराना पड़ता है एंड इसकी मैक्सिमम थ्री थाउजेंड रुपीज़ तक का ही आप पेट्रोल भरा सकते हैं। अगर इस रेंज के बीच में आपका पेट्रोल का ट्रांजेक्शन है तो आपको वहाँ पर सिंपली वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवियर मिल जाएगा एंड एज अ रिफंड ये आपके स्टेटमेंट में शो करेगा। अगर आप इस credit card को यूज करके एटीएम से पैसा विड्रॉल करते हैं तो वहाँ पर आपको थ्री हंड्रेड रुपीज़ पर टेन थाउजेंड रुपीज़ के ट्रांजेक्शन पर चार्ज होगी। एज सच इसमें हमें कुछ और चार्जेस नहीं पे करना पड़ेंगे, सिंपली थ्री हंड्रेड रुपीज़ फीस होगी पर टेन थाउजेंड रुपीज़ के ट्रांजेक्शन पर। सो ये सारी इसकी फीस और बाकी चार्जेस से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन थी। अब चल के इसके रिवॉर्ड्स और बेनिफिट्स हम देख लेते हैं, जो कि सबसे मेन पार्ट है इस video का। सो, इस credit card को एक्टिवेट कराने के बाद अगर आप 45 डेज के अंदर 5000 रुपीज़ का स्पेंड करते हैं तो आपको यहाँ पर वेलकम बेनिफिट में ये 500 पॉइंट्स प्रोवाइड करते हैं, जहाँ पर एक रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू 25 पैसा होती है। अगर आप इस कार्ड को यूज करके ऑनलाइन ट्रांजेक्शन्स करते हैं तो यहाँ पर हंड्रेड रुपीज पर आपको दो रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलते हैं। एंड अगर यही आपका सेम ट्रांजेक्शन ऑफलाइन है तो यहाँ पर आपको एक रिवॉर्ड पॉइंट मिलेगा पर हंड्रेड रुपीज के ट्रांजेक्शन पर। तो बहुत सिंपल कैलकुलेशन है आपके ट्रांजेक्शन्स का, आप जाकर देख सकते हैं अपना। इसके रिवॉर्ड्स रिडीम करने के लिए आपको सिंपली इसकी वेबसाइट पर जाना है एंड वहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे कि आपको रिडीम कैसे करना है। आप एज अ कैश इसको रिडीम कर सकते हैं, एयर माइल्स में इसको यूज़ कर सकते हैं, मूवी टिकट्स बुक करने के लिए यूज़ कर सकते हैं एंड बहुत ही सारे ऑप्शंस हैं आपके पास इसके लिए। एंड यहाँ पर आपको आपके रेलवे टिकट्स पर भी वेवियर मिल जाता है, लाइक 1.8% का अगर आप ऑनलाइन ट्रांजेक्शन्स कर रहे हैं एंड 2.5% का अगर आप इंडियन रेलवे बुकिंग काउंटर से जाकर अपना ट्रांजेक्शन कर रहे हैं तो। एंड ये मैक्सिमम एक साल में फाइव हंड्रेड रुपीज तक का ही हो सकता है वेवियर। बाकी एज सच इसमें कोई भी हमें लाउंज एक्सेस नहीं मिलता है, लाइक डोमेस्टिक लाउंज एक्सेस भी नहीं है इसमें, इंटरनेशनल लाउंज एक्सेस नहीं है, बाकी आपको रेलवे का लाउंज एक्सेस भी नहीं मिलेगा इसमें। सो ये कुछ इसका थोड़ा ड्रॉबैक है। बट अगर मैं इस credit card के बारे में सबसे अच्छी चीज बताऊं तो इसमें आपको माइलस्टोन बेनिफिट्स मिलते हैं। लाइक आप जब इस credit card के लिए अप्लाई करते हैं एंड आपको मिल जाता है तो आपका स्टार्टिंग का जो फर्स्ट ईयर होता है उसमें अगर आप सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज से ज्यादा का ट्रांजेक्शन करते हैं तो यहाँ पर आपको सेवन फिफ्टी रुपीज का कैशबैक मिलता है, प्लस फोर कॉम्प्लीमेंट्री पीवीआर के मूवी टिकट्स मिल जाते हैं। ऐसे माइलस्टोन्स और कोई फ्री credit card प्रोवाइड नहीं कर रहा है आपको। सो, ये सारा इसका रिवॉर्ड्स और बेनिफिट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन थी। अगर हम इस credit card के एडवांटेजेस के बारे में बात करें तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये एक सिक्योर्ड credit card है एंड आपको बहुत ही ईजीली मिल जाता है। आपको सिंपली यहाँ पर एफडी क्रिएट करानी है एंड उस एफडी के अमाउंट का आपको 90% क्रेडिट लिमिट मिल जाएगा, जिसमें आपकी एफडी मिनिमम टेन थाउजेंड रुपीज की होनी चाहिए। सेकंड, इसमें आपको कुछ भी ज्वाइनिंग फीस नहीं पे करना पड़ती है एंड कुछ भी एनुअल चार्जेस नहीं होते हैं इसके। Lifetime free credit card है ये एंड ये आपको माइलस्टोन बेनिफिट्स प्रोवाइड करता है, जिसमें सेवन फिफ्टी रुपीज का आपको कैशबैक मिल जाता है अगर आपका एक साल के अंदर सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज से ऊपर का ट्रांजेक्शन है एंड ये शुरू के एक साल में ही आपको ऑफर मिलता है। उसके बाद आपको चार पीवीआर के टिकट्स भी मिल जाते हैं इन अ ईयर, लाइक अगर आप सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज से ज्यादा का ट्रांजेक्शन करते हैं तो। सो, आपके जो भी बेसिक खर्चे हैं जो अपने आप डेबिट कार्ड से करने वाले थे वो आप इस पर शिफ्ट करके इससे बेनिफिट उठा सकते हैं। सो, मुझे ये सारे बेनिफिट्स लगते हैं इस credit card के।
अगर आपको और कुछ इसके बारे में इन्फॉर्मेशन चाहिए या फिर आपको कोई नई चीज़ पता है इसके बारे में, देन डेफिनेटली मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। मैं ट्राई करूंगा सभी के क्वेश्चंस आंसर करने का। अंटिल देन अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगी हो देन प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। See you guys in the next video.